सो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। और आज के इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे mhtcet 2022 का, या फिर mhtcet जो भी एस्पिरेंट्स है mhtcet की प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए, नीट वाले भी और जे डबल ई वाले भी, क्योंकि एक जो वर्ड होता है वो मोस्ट कॉमन होता है, वो होता है CUT OFF. ये CUT OFF आखिर होता क्या है, कौन लगाता है और ये CUT OFF मतलब है क्या, ठीक है। तो गवर्नमेंट कॉलेज को अगर हमको एडमिशन लेना है तो कितना मैक्सिमम CUT OFF रहता है, हमको कितने मार्क्स लाने होंगे वो कॉलेज में एडमिशन हासिल करने के लिए। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, उसके साथ ही साथ शेयर करना, बेल आइकन भी हिट करना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और हमारा Telegram group भी है जहाँ पे आप ज्वाइन हो सकते हो, INSTAGRAM अकाउंट भी है जहाँ पे आप मेरे को फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे हम चैट भी कर सकते हैं, आपके जो क्वेश्चंस है उनके आंसर भी मैं दे सकता हूँ, ठीक है। तो ये है जनरल इंट्रोडक्शन। अभी अगर मेन टॉपिक की बात करें तो वो है CUT OFF. तो CUT OFF आखिर होता क्या है? तो CUT OFF मतलब क्या कि किसी, फॉर एग्जाम्पल एक कॉलेज है, उसको एडमिशन लेना है वो कॉलेज के अंदर स्टूडेंट्स का। तो CUT OFF मतलब क्या कि वहाँ पे अगर 100 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है तो उसमें से सिर्फ 10 ही स्टूडेंट्स को उनको लेना है। तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स है जिनको मैक्सिमम मार्क्स है वो पहले उठाएंगे, उसके बाद मिडल वाले उठाएंगे, और उसके बाद अगर फिर भी बहुत सारे हमने बहुत सारे स्टूडेंट्स के अगर कॉमन मार्क्स है, मतलब एक दो मार्क का ही डिफरेंस है, तो वो क्या कर सकते हैं कि 100 में से 80 के अबव के उठा लो और 80 के नीचे वाले मत लो। मतलब 80 क्या है, cut off. Okay, cut off क्या है तो 80 पे है, मतलब 80 के जो पहले है वो सब घर जाएंगे और 80 के ऊपर जिनको मार्क्स होंगे उनको एडमिशन मिलेंगे। तो 80 जो नंबर है, 80 जो मार्क्स है वो है CUT OFF मार्क्स। तो CUT OFF मतलब क्या होता है कि एक ऐसी बाउंड्री कॉलेज द्वारा या, या हम बोल सकते हैं इंस्टीट्यूट द्वारा सेलेक्ट करना जिसके ऊपर के स्टूडेंट्स हम लेंगे और जिसके नीचे के स्टूडेंट्स हम नहीं लेंगे, तो वो होता है CUT OFF. तो अभी सवाल ये आता है कि ये CUT OFF किसके ऊपर डिपेंड होता है, कब ये बढ़ता है और कब ये घटता है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो 100 स्टूडेंट्स ने एक आधे इंस्टीट्यूट में अप्लाई किया है तो वहाँ पे अगर 100 स्टूडेंट को मैक्सिमम मार्क्स है, बहुत ज़्यादा मार्क्स है, तो कंपटीशन बढ़ गया, तो CUT OFF क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि उनके पास ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स वाले लेने वाले स्टूडेंट्स ज़्यादा है, तो CUT OFF 90 लग सकता है। 100 में से 90 मार्क्स में CUT OFF लग गया, 100 में से 95 मार्क्स पे CUT OFF लग गया है। लेकिन जो 100 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, अगर उनको कम परसेंटेज है, कम उनको मार्क्स है 100 में से, 100 में से उनको 80 ही है, तो आपका परसेंटेज लगेगा 74 या फिर 75 के ऊपर, मतलब 75 के ऊपर के लोग, मतलब 75 हो गए CUT OFF मार्क्स। तो समझ में आ गया, CUT OFF मार्क्स मतलब ऐसे मार्क्स होते हैं जो ले-, मतलब कि एक बाउंड्री होती है उसके ऊपर के स्टूडेंट्स को लेने की और नीचे के नहीं, वहाँ पे एडमिशन मिलेगा उनको, ठीक है। तो वो होते हैं CUT OFF मार्क्स, और ये डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट्स ने वहाँ पे अप्लाई किया है, वो स्टूडेंट्स को कितने मार्क्स है उसके ऊपर। समझ में आ गया? तो मुझे लगता है कि आपको जो भी डाउट था CUT OFF के अंदर। और अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में CUT OFF कितना लगता है अगर ये देखना है तो वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको गवर्नमेंट कॉलेज के कट ऑफ्स भी बताता हूँ। अभी आपके सामने जो पेज है वो है CUT OFF का पेज। तो अलग-अलग कॉलेज का अलग-अलग CUT OFF होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो नेम ऑफ इंस्टीट्यूट दिया गया है, कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर पुणे। अभी ये बीएससी एग्री का है, CUT OFF 2019 का। ये एक एग्जाम के लिए, एग्जाम्पल के लिए आपको मैंने लिया है और इसलिए तब कैसा था, परसेंटाइल नहीं था, तो तब ऐसे मार्क्स थे, तो मुझे लगा कि मार्क्स में आपको वो ज़्यादा समझ में आ गया, इसलिए अभी ये 2019 का लिया है। तो देखो एग्रीकल्चर पुणे का जो कॉलेज है उसका देखो cut off score for general, general जिसका है वो 82, उसके बाद cut off score for S C 69, cut off score for S T 58 and cut off score for O B C that is 73। तो ये कॉलेज का है। दूसरा कॉलेज देखो Rajarshi Chhatrapati Shahu Maharaj college of agriculture Kolhapur, इसका CUT OFF देखो जनरल का 68, cut off for S C nine seventy five, cut off score S T 77, O B C के लिए है 64। तो देखो उसके नीचे है college of agriculture Dhule, college of agriculture Akola, college of agriculture Nagpur, college of agriculture Sonapur, then Shri Shivaji college of agriculture Amravati, उसके बाद Anand Niketan college of agriculture Warora. तो ऐसे बहुत सारे कॉलेज हैं और जिनके CUT OFF आपको वहाँ पे दिए गए हैं। तो CUT OFF ये आप देख सकते हो। अगर आपको बीएससी एग्री या फिर डी फॉर्म, बी फॉर्म जिसका भी CUT OFF आपको चेक करना है वो ऑनलाइन जाके आप देख सकते हो कि, कि पिछले साल कितना लगा है उसके ही आसपास इस साल भी CUT OFF लगेगा। तो ये था CUT OFF के बारे में, CUT OFF मार्क्स के बारे में और गवर्नमेंट कॉलेज में कितने CUT OFF मार्क्स आपको चाहिए BSc agri, B pharm, D pharm में एडमिशन करने के लिए। तो आप किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके या फिर उस कॉलेज के इंस्टीट्यूट पे जाके आप CUT OFF मार्क्स चेक कर सकते हो और अपना स्कोर आप देख सकते हो कि कितना आएगा। फिर भी अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आप चैट कर सकते हैं। इसी के साथ ही साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.